वेलकम टू आ चैनल आज हम जेनरल साइंस में केमेस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टन एमसी क्यूज को डिसक्स करेंगे यह पार्ट फाइब है पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर तक अगर आपने नहीं देखा है तो इसका लिंग डिया गया है जहां पर जाकर पार्ट वन से ल केलां फोर पार्ट ओर भी है डाइमंड है उसी तरह जो है फ्लारंप्वालय और स्टेट लिवल सेंटर लिवल वाले यहां पर जो है काफी बार रिपीट हुआ है कोशन इसलिए यहां पर हमने कवर अप किया है तो टोटल यहां पर अगर हम देखे तो फ्लोरेंस में बिसिकली यहां पर 60 कारबन एटम्स होते हैं इसका सही जवाब है यह है अपसेन री रेन वाटर को कहा जाता है और विपराईज होके जो है उपर जाके cloud form करता है तो जब rain होता है न तो यहाँ पे जो है purest form of water जो है यह achieve होता है तो यहाँ पे हम कहा सकते हैं कि purest form of water जो है यह basically जो है यह rain water है non-stick cooking utensils are coated with तो non-stick cooking utensils होते हैं तो यह जो है किसे coated होते हैं कभी-कभी जो है यहाँ पर chemical name भी दे दिया जाता है कभी कभी option में जो है common name भी दिया होता है ज्यादा तर यहाँ पर option में आपको teflon ही मिलेगा तो धियान रखना teflon का सही जबाब है इसका जो chemical name है यह भी जुरूर धियान रखना यहाँ से भी question कभी कभी जो है यह भी option में जाता है त कोटिंग लगाया जाता है या फिर कॉमन निम पूछा जाए तो टेफ्लोंस का सही जबाब होगा आगे बढ़ते हैं एमफोट्रिक ऑक्साइड और मेंली फॉर्म्ड वैं तो एमफोट्रिक ऑक्साइड बेसिक ऑक्साइड मेटल अक्साइड सब हमने डिसकस अल्रेडी पहले कर चुका हैं हमने तो अभी जो है इसके बारे में जाए detailed में नहीं जाते हैं लेकिन थोढ़ा से यहां पर डिसकस करेंगे तोईक जो है यह मेंली कैसे फॉर्म करते हैं मेतल से ही फॉर्मैं करते हैं और यहां पे यह और यांद रखना यह जो होते हैं basically they behave as both acidic and basic oxides यह बिलक फॉलिंग यूज टो आयोडाइज कामन सॉल्ट तो उसका सही जबाव यह ओप्शन 2 पोटासियम आयोडेट का बिसी के लिए स्प्रे किया जाता है कॉमन सॉल्ट में ताकि उसे जो है आयोडाइज कर किया जा सके इस वज़े से बाता सीम आयोडेट को यहां पर यूज किया जाता है कि यह मैं सब को पताए कि UW यह चोवित शोज आडीtal रिंस एटुरीम यह भी ही यह इंड स्टृनीReally रेडियो एक्टीव नहीं होटा है टीक है तो टैंडियम जो नच्छरय की नहीं होता हलां कि इसे इंडेस्टिरी प्रोसेस से रडियोअक्टित बनाया जाता है इसे जो है बिसी क्या किया जाता है किस तरह बनाया governance विटियूर्युष ke बाद किया जाता है इसके बास गर्ण बन जाता है तो यह ह depress Braavas सकता है क्योंकि आज आज करते हैं यह option रहेंगे लेकिन question इस तरह पूछा जाएगा इन में से कौन सा इन में से जो है basically the following is made radioactive by industrial process इस तरह के questions जो है बना जा सकते हैं तो फिस्ट भी किया जा सकता तो धियान रखना यहां पर सही जबाव होगा क्लिश में इसमें greater case होता है यह जो है जो है प्रेजिय संघ। होती होता है यह जो है तूंट स मिकुर अर्मोर सब्स्टस नोन थो मिक्चर हेटरोजीनेस मिक्चर अलरडिय हमने डिसकस कर लिया है इससे डिसकस करने का आप कोई जरूषिद नहीं है basics हैं बिल्कुल देख लेना हाँ clarity चाहिए basics अगर clear नहीं है तो आपको एक्जाम में दिक्कत हो सकता है तो homogenous mixture of two or more solution is known as solution तो इसे basically क्या कहा जाता है इसे solution कहा जाता है example देख लेता है जैसे homogenous mixture ले लेता है water and sugar तो water and sugar को जब हम mix कर देंगे तो यह completely हम कह सकते हैं एक solution है एक homogenous mixture है इसी तरह salt and water यह सारे जो है यह homogenous mixture है अब heterogeneous mixture का भी एक example ले लेता है ताकि आपको समझ में आ जाए जैसे माले जीए यहाँ पर हम अगर लेते हैं sand and water तो यह heterogeneous जो है से मिटल आयन जो है यह constituent है iron copper magnesium zinc इसका जो सही जवाब है magnesium magnesium जो है यह basically constituent है of chlorophyll यह जो metal iron है basically magnesium जो metal iron है यह present होता है chlorophyll में जो है यह present होते हैं यह जो leaves में जो है यह present होते हैं अब इक important बात बता दे बहुत सारे students वह इस चीजी को मिस कर रहे हैं वीडियो को आगे भी continue करेंगे अभी recently हमने स्टाटिक जीके का 100 प्लस टॉपिक का जो है booklet launch किया है जितने भी इक्जाम होने वाला है रेलेवे का ग्रूप डी एक्जाम होने वाला है सीवी टी टू का एक्जाम होने वाला है बहुत सरे आलग अलग इसके लिए हमने 100 प्लस स्टाटिक का बुकलेट यहां पर रिसेंटली बनाया है यह बुकलेट 109 रूपिस में आवे लेवल आपके लिए करा है यहां पर हमने टोटल 110 टॉपिक जो है कवर अप करा है तो यह बिल्कुल आप देख सकता है यह सारे टॉ पर कवर अप किये गया है और यहां से जातर को बनते हैं इसलिए इन टॉपिक को हमने कवर अप करके यह जो है बुकलेट आपके लिए बनाया है ताकि स्टाटिक जीके से आजकल जो है यहां पर साथ से आट को पूछे जा रहे हैं बहुत ज्यादा नंबर है यह आप भी लिंक से खरीते हैं तो यह सिर्फ आपको 100 रुपिस में मिल जाएगा 109 आपको पे करने का जरूरत नहीं है यहां पर हमने 110 टॉपिक हमने कवर अप किया है यहां पर बिल्कुल देख सकते हैं यहां पर लगवग स्टाटिक जीकेगा यह बिल्कुल देख सकते हैं इसे किया है बहुत अच्छा सा प्रिपेर कर सकते हैं तो पूरा कॉसिस किया गया है कि स्टाटिक देख जिस मिस ना हो लेना कैसे है levels of में क्लिक क्लिक करना उसके बाद जो है वहां पर जाकर अपना नाम फोर नमर الا ideal वरना जैसे यह वह 100 रुपिस पे करता हैं उसके बाद आपको क्या करना अपना mail ID खोल डेना आपके mail ID में file वहेज दिया जाता है जहाँ से डाउनलोट कर सकता है simple file है download कर सकता है एक बार डाउनलोट कर लिया फिर आप प्रपेशन कर सकता है तो सारा detail हमने बता दिया और इंग्लिस में हैं इंग्लिस में जितने डेने वाले हैं वही यह जो है बुक्लेट्स को लेना मिस मत करना जितने वी student आगे चलके एक्जाम देने वाले पूछं सकता है तो सारी चीज़यों के अब के लिगर वी मिटेश करिक्षेंगा उसी लिंक से खरीद नई है और उसले रीड रूपिस में भी है और उसी लिंक से अब दे default थे खरीद सकते हो वहाँ पर जो है जाना है अपना नाम फोनोबर इमेल आड़ी भरना है जैसे आप 100 रूपिस पे कर देते हो अपना मेल आड़ी खोल लेना और उस मेल आड़ी से जो है इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं आगे बढ़ता है तो यहाँ पे देखिए इस तरह कुर्शन आजकल बहुत और अज़्य है क्या है यहाँ पर फॉर्मुला ही इसका फॉर्मूला है और यह फार्मूला यहाँ पर और एक मेटल है यहाँ पर सबसे देन्स में से कॉन सा है तो तो सबसे डेंस अगर हम देखे तो तो है यह सबसे dense metal पूछा जाए तो यह है osmium, osmium के बाद और एक metal है, यह second number में है iridium, यह note down बिल्कुल कर देना, iridium, sorry, iridium जो है, यह second में आता है, यह second dense metal है, तो यह भी याद रखना, कभी-कभी osmium अगर option में ना हो, तो iridium यहाँ पर सही जबाब होगा, आगे बढ़ता है, presence of which salt caused temporary hardness, तो यहाँ पर जो है, कौन से salt basically present होता है, जिसके वज़े से यहाँ पर temporary hardness होता है, तो dissolve amount of basically, यहाँ पर calcium bicarbonate and magnesium bicarbonate यह present होता है, जिसके वज़े से जो है, यह temporary hardness होता है, तो यहाँ पर सही अंसर होगा, option number two, calcium bicarbonate and magnesium bicarbonate, यह दोनों salt basically present होता है, इसे वज़े से जो है, य लेक्त्रों को क्या कहा जाता है यह तो है क्या शॉब्टान कहा जाता है जहक कान साılar असान है इसके हैं कूछ पूछे जाते हैं लिए आपी ज़रूर लिया जाते हैं फुरस बिछ जो है है। है लेकिन लिक्वीट के फॉर्म में यह जो है प्रेजन्ट होता है सिल्वर भी मेटल है गालियम भी जो है यह हम कह सकते हैं कि यह सेमी कंडॉक्टर वेसिकली इस तौर में भी यूज किया जाता है लेकिन इसे हम जो है यहां पर नॉन मेटल के तौर पर इसे कंसिडर नहीं कर सकते तो यहां पर सही जबाब होगा option number two sulfur sulfur यहां पर जो है यह नॉन मेटल है बाकी सारे जो है यहां पर कहा सकते हैं कि यह नॉन मेटल नहीं है basically metals है यहां पर यहां पर सेमी कंडॉक्टर है silver metal है mercury metal है गालिलियम जो है इसे हम कहा सकता है इसे सेमिकंडुक्टर के तौर पर भी यूज किया जाता है लेकिन ये नॉन मेटल नहीं है तो इस तरह आप आप आपको अंसर नहीं आता हो तो कुशन को एक बार पढ़ना जरूर और आपसन अलिमिनेट करने का कोशित जरूर करना आगे बढ़ता है पौलिमरिक सब्स्टेंस युज तू मेग पयरेशॉट ये कुशिन आपके लिए है इसका सही जबाब को कमेंट बाक्स में देना है एक कुशिन हम हरदम आपके लिए छोडते हैं ताकि उसका सही जबाब आप कमेंट बोक्स में जरूर दें तो इसका जो है comment box में आपको इसका सही जवाब बताना है आगे बढ़ता है ब्राउन रिंग टेस्ट इस यूज टू डिटेक्शन आफ तो बिसिकली ब्राउन रिंग टेस्ट जो है इसे क्या चीज को जो है डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है तो ब्राउन रिंग टेस्ट अगर ह प्रेजेंट है या नहीं है इसके वज़े से जो है कौन से टेस्ट किया जा सकता है तो इसके वज़े से जो है ब्राउन रिंग टेस्ट हम यहां पर कर सकते है ताकि पता लागा सके कि यह इसमें जो है नाइट्रेट प्रेजेंट है या नहीं है इसे भी हम जान सकते हैं बा कवर अब करते हैं ताकि एक्जाम में आपको benefit मिल सके तो catalyst जो नाम दिया गया है यह कोईन किया गया था बाई बडजीलियस कार्बन तो कार्बन का प्यूरस्ट फॉर्म इनमें से कौन सा है तो डायमंड जो है जो कि common है सारे ही एसीट में तो इसका सही जवावे है hydrogen hydrogen जो है यह सारे ही एसीट में जो है यह common है hydrogen जो है सारे ही एसीट में बिसीकली यह present होता है the matter that cannot be broken down by chemical reaction into simpler substance is known as तो इसे हम कौन से substance कहेंगे इसे हम pure substance कहेंगे pure substance वो substance होता है जिसे और further जो है से breakdown नहीं किया जा सकता है the matter that cannot be broken down by chemical reaction into simpler substance is known as pure substance the ultra pure metal is obtained by तो ultra purification यह कैसे किया जाता है तो इसका जो process है यह है zone refining ठीक है तो अल्ट्रा प्योर मेटल यह अल्ट्रा प्योरिफिकेशन जो किया जाता है यह बिसीकली zone refining process से किया जाता है which is the most electronegative element in the predictable तो सबसे ज्यादा electronegative element कौन से है पूरे प्रेडिक्टेबल में तो सबसे ज्यादा electronegative जो है यह है फ्लोरीन बिल्कुल धियान रखना तो हम alkenes कहते है ठीक है तो saturated hydrocarbons जो होता है इसे कहा जाता है alkenes hydrocarbon in which the carbon atoms are linked to each other by single bonds तो single bonds से जो है यहां पर यह लिंक्ट होता है इसे हम saturated hydrocarbons कहते है chemical name of caustic soda तो caustic soda जो है इसका chemical name क्या है chemical name बहुत जाता common है यह जो है question जरूर बनते है एक्जाम में तो chemical name of caustic soda अगर पूछा जाए तो इसका जो सही जवाब है यह sodium hydroxide sodium hydroxide जो है इसका यह chemical name है यहाँ फार्मूला बिल्कुल mention कर देता है यह बिल्कुल याद रखना ठीक है कभी-कभी जो है यह भी पूछ लिया जाता है common name क्या है तो यह सारे जो है जो common चीज़े हैं उनको बिल्कुल आपको ध्यान में रखना यहांसा question बिल्कुल बन सकता है